हाई दोस्तों असलाम अलेकुम कैसे आप लों में अम नबील है आइफोन 11, 11 Pro, 11 Pro Max या फिर आइफोन 10R, 10S और 10S Max 2018 या 2019 का कोई भी आइफोन आपके बस है तो आपको पता होना चीए कि यह जो आइफोन है यह डूवल सिम सपोर्ट करते है यह जो डूवल सिम का सपोर्ट होता है इसके अंदर इसमें होता है एक फिजिकल सिम जो यह हाँ पे मेरे हाथ में चोटा सा यह नैनो सिम और दूसरा होता है e-सिम अब यह e-सिम का सेटप जो है किस तरीकी से करना है इससे related बहुत request आ रही थी किस पर वीडियो बनाईए तो यही वीडियो जो है हमारा आज का वो यही बताने के लिए आपको है किस तरीके से जो है अब अपने iPhone 11 Pro 11 Pro Max iPhone 11 10R, 10S, 10S Max के अंदर किस तरीके साब eSIM सेट अप कर सकते हैं चाहे आपके बस iPhone हो या फिर Google Pixel हो जो eSIM सपोर्ट करता है यह दो ही Telecom Operators का कोई एक प्लान आप ले सकते हो जिसे आप अपने eSIM को इस्तमाल कर सकते हो यहाँ पे दोस्तों इन दोन का जो प्रोसीजर है Reliance Geo का और Airtel का इसमे जो है थोड़ा सा एक फरक है वो QR Code को कैसे setup करना है वो आगे वीडियो में बताऊंगा उसके पहले मैं आपको बताऊंगा कि Airtel पे किस तरीके से आप अपने physical SIM को जो आपका connection है उसको आप eSIM में convert कर सकते हो और उसके बाद जो QR Code मुझे Airtel पे और Geo पे मिलेगा उसको setup किस तरीके से करना है उसका procedure एक है तो वो भी मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा तो सबसे पहले दोस्तों आपको जिस number को जिस physical dual SIM को eSIM में convert करना है Airtel वाले उसको अपने phone में रखना है और phone में जाना है आपको SMS के अंदर और उसके आगे अपना registered email ID दाल देना है अगर अपना email ID register नहीं कर रखा है तो Airtel के application में जाके अपना email ID आप register कर सकते हो इसके बाद आपको एक सवाल पूछा जाएगा SMS की जरीए से जिसका आपको जवाब देना है 1 में यानि की yes में और यह जवाब को बहुत ही जल्दी देना है 60 seconds के अंदर आपका reply चला जाना चाहिए जब one भेज देंगे तो आपको एक confirmation आ जाएगा कि अपने eSIM को confirm करने के लिए आपको जो है अप एक call आएगा इस call का आपको wait करना है और आपको जो है call उठाना है call रिसीब करने के बाद आपको जो है language selection के लिए कहा जाएगा पहली local language जोगी दूसरी हिंदी और तीसरी English तो जो भी आपको language यह सिलेक कर लीजिए उसके बाद आपको जो instructions दिये जाएंगे उसको गौर से सुनिए और आपको आगे दबाना है one जैसी आप one दबाएंगे और call को cut करेंगे तो आपको email के जरिये से एक QR code आ जाएगा अब ये QR code जो है अपने PC पे, laptop पे या किसी और phone में open कर लीजिए उसके बाद अपने iPhone के settings में चले जाएए settings में जाएए cellular के अंदर cellular के अंदर आपको जाना है add cellular plan में यहाँ पे आड हो जाएगा, यहाँ पे आपको label से लेक करना है इसको primary रखिए, secondary रखिए, जो आपको रखना है, personal office जो कोई भी इसको tag देना है आप दे सकते हो और यहाँ पे continue करने के बाद आपको यह पूचेगा क्या आपकी जो default line है आपकी calling की line है कौन सी होना चाहिए, atel होना चाहिए या फिर जी होना चाहिए, जो भी आपने sim लगाए, वो choose कर लीजिए और यहाँ पे इसके बाद इमीजिटली आपका sim जो है वो e-sim में convert नहीं होगा, यहाँ पे atel का physical sim का network अगले 2 वहंटे तक रहेगा यह जो add cellular वाला plan का जो तरीका मैंने आपको बता है जिसमें आपको QR code को scan करना है, तो Jio का QR code आपको मिलेगा उसको भी बिल्कुल आपको इसी तरीके से scan करना है वो QR code को आप scan करेंगे और add cellular plan करेंगे तो आपका Jio का cellular plan जो है आपके e-sim में add हो जाएगा अब हमको इंतजार करना है दोस्तो दो घंटे तक, जब तक दो घंटे नहीं हो जाते आपका e-sim जो है वो activate नहीं होगा, चाए वो Jio हो, चाए वो addel हो तो दो घंटे यह procedure का wait करते करते हैं, हम लोग एक speed test कर लेते हैं और यह speed test में हमको यह भी पता चल जाएगा before and after के बाद में जो है e-sim activate करने के बाद speed में कोई कमी तो नहीं आई तो यहाँ पर आप देख सकते के 3 tower यहाँ पर addel के नजर आ रहे है चार में से और एक speed test कर लेते हैं और यहाँ पर speed test के अंदर जो download speed आई है वो है 3.9 GB और जो upload speed आई है मेरे addel connection पर वो है 7.2 GB अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका जो second sim है जो e-sim है उस पर network आ जाएगा और पहले वाले sim से network उड़ जाएगा अगर नहीं आता है तो फिर से जो है वो है 9.56 GB इसके बाद दोस्तों मैंने अपना जो physical sim है एटल वाला उसको बाहर निकाल दिया और जो मेरा जियो का physical sim है उसको साथ में लगा दिया और आप यहाँ पर देख सकते हो कि दोनों जो networks है मेरे phone में आ चुके है तो दोस्तों यह बहुत ही simple और easy to use तरीका है आपको सारे instructions जो है SMS के जरीए से आपका mobile operator देते रहेगा आपको यह video जो है काफी help करेगी अगर आपको step by step procedure जानना है किस तरीके से आप इसको कर सकते है बहुत ही easy और simple to use method है बस उसका जो cellular plan है एक बार आप setup कर दे तो उसके बार delete मत कीजिए वहना आपको यह सारा procedure जो है फिर से repeat करना पड़ेगा तो बस इतना सा ही था दोस्तों simple सा procedure था उम्मीद कता हूँ आपको आज का वीडियो पसने होगा पसने को तुसको like और share जरू कीजिए और मेरे चैनल को subscribe जरू कीजिए good bye